दोस्तों, आज हम बताएंगे रातों रात chehre ki jhuriyan हटाने का घरेलू आयुर्वेदिक उपाय। दोस्तों, चेहरे के रिंकल्स बढ़ती उम्र का निशान होते हैं, लेकिन अफसोस की बात यह है कि कम उम्र में भी आजकल चेहरे पर झुर्रियाँ दिखाई देने लगी हैं। सबसे पहले तो आप जान लेंगे झुर्रियाँ कैसे पड़ती हैं, क्योंकि आप कारण जान लेंगे तो आप इलाज भी जान लेंगे। सबसे पहला कारण है कि त्वचा को पूर्ण पोषण न मिलना, जिसके कारण त्वचा ढीली हो जाती है और ये लटकने लगती है। और इसके अलावा अगर आप पानी कम पीते हैं तो स्किन में नमी ना होने के कारण भी रिंकल आ जाते हैं। और विटामिन सी और विटामिन डी की कमी भी रिंकल्स का कारण होती है। और अगर आप धूप में ज़्यादा घूमते हैं या ज़्यादा तनाव में रहते हैं, जिसके कारण भी आपके चेहरे पर झुर्रियाँ आ जाती हैं। तो आइए जानते हैं झुर्रियों को कैसे हटाएं। इसके लिए आपको शहद और ग्लिसरीन की आवश्यकता होगी। शहद में और ग्लिसरीन में त्वचा को मॉइस्चराइज करने का गुण होता है। दो चम्मच शहद लें और इसमें दो तीन बूंद ग्लिसरीन मिलाएं। यह बहुत आसान तरीका है जो बहुत काम करता है। यह आप हर रोज़ रात को सोते समय इस मिश्रण को चेहरे पर लगाएं। और इसके अलावा आपको एक उपाय और करना है। इसके लिए आपको एलोवेरा की ज़रूरत है। एलोवेरा बहुत ही गुणकारी है क्योंकि इसमें मैलिक एसिड जो त्वचा का लचीलापन बढ़ा देता है और त्वचा को मुलायम बना देता है। इसके लिए फ्रेश एलोवेरा जेल लें और उसे हल्के हाथों से चेहरे पर लगाएं और थोड़ी देर मसाज करें और आधे घंटे बाद चेहरा धो लें। यह उपाय आपको सुबह करना है। और इन उपायों के अलावा आपको अपने चेहरे को मॉइस्चराइज भी रखना है। मॉइस्चराइज के लिए आप ऑलिव ऑयल और नारियल के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दोनों त्वचा को मॉइस्चराइज और रिहाइड्रेट कर देते हैं, जिससे आपकी त्वचा चिकनी और स्मूथ हो जाती है। सबसे पहले आप इन दोनों तेल को बराबर मात्रा में लें और रात को सोने से पहले थोड़ा सा गर्म कर लें और फिर उंगलियों के सहारे से चेहरे और गर्दन पर अच्छी तरह से मालिश करें और 10 से 15 मिनट मालिश करने के बाद फिर ऐसे ही सो जाएं। यह झुर्रियाँ ख़त्म करने का सबसे आसान तरीका है। कम से कम आप इसे एक महीना लगातार करें, इसके बाद आपको अपने आप फ़ायदा नज़र आने लगेगा। अगर फिर भी आपका कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं और ऐसी जानकारी पाने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।